दोस्तों, क्या आप भी Google Pay यूज करना चाहते हैं, gpay इनेबल करना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं, तो Google Pay के अंदर एक नया अकाउंट कैसे बनाते हैं वही आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिरकार Google Pay के अंदर एक नया आईडी कैसे बनाया जाता है, आप एक नया अकाउंट कैसे बना सकते हैं। तो video को ध्यान से देखते रहिए, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार Google Pay के अंदर एक नया अकाउंट बनाने का क्या तरीका है और आखिरकार Google Pay यूज कैसे किया जाता है, जैसे मोबाइल का रिचार्ज, पैसे भेजना और यहाँ पर बिजली बिल भरना, बैंक में पैसे भेजना, पूरा प्रोसेस आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं आपकी जानकारी के लिए कि Google Pay के अंदर एक अभी नया ऑफर चल रहा है 2023 का। अगर आप इसमें नया अकाउंट बनाते हैं तो आपको अप टू फिफ्टी रुपीज़ का कैशबैक मिल जाएगा और उस कैशबैक से आप मोबाइल रीचार्ज कर सकते हैं या अपने बैंक में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपका जानकारी के लिए बता देते हैं कि Google Pay का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले आपको उस पर क्लिक करके डाउनलोड करना है। अगर आप लिंक से डाउनलोड करते हैं तो आपको फिफ्टी रुपीज़ का कैशबैक मिलेगा। अगर आपने पहले से डाउनलोड किया हुआ है तो उस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर मिल जाएगा रिमूव या मिल जाएगा अनइंस्टॉल, तो आपको इसे डिलीट कर देना है और लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। फिर आपको डाउनलोड कर लेना है, तो आपको अकाउंट ओपन करने का पचास रुपये का कैशबैक मिल जाएगा। अब आप इसे ओपन करिए। जैसे आप इसे डाउनलोड करके ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर लगा होगा वो आप डाल देंगे। तो चलो हमारे जो बैंक में रजिस्टर है वो मोबाइल नंबर डालेंगे। नीचे देखेंगे आपको कंटिन्यू मिलेगा, कंटिन्यू पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपका ईमेल आईडी आ जाएगा। जो भी आप ईमेल आईडी रजिस्टर करना चाहते हैं आप यहाँ पर देखेंगे और नीचे मिल जाएगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई होगा। उसके बाद थोड़ा सा वेट करना होगा, आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। आपके Google Pay से एक ओटीपी आएगा मोबाइल नंबर पर और वो आपका ओटीपी ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे कि आपका अकाउंट यहाँ पर बन गया है। बस आपका अकाउंट यहाँ पर तैयार हो चुका है। बस इसमें आपको बैंक ऐड करना होगा, तभी आप ट्रांजैक्शन को ले पाएंगे या ट्रांजैक्शन को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। कहने का मतलब है पैसे ले पाएंगे और पैसे को दे पाएंगे। तो यहाँ पर मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है तो यहाँ पर सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री और मिल जाएगा चेक बैंक बैलेंस। आपको इस पर टच करना है। जैसे आप इस पर टच करेंगे तो यहाँ पर भी मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे जो भी आपका बैंक अकाउंट होगा वो आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो हमारा जो बैंक अकाउंट है वो है हमारा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे तो ये हमारा बैंक अकाउंट है। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करते के बाद आपको अलाउ करना होगा और उसके बाद एसएमएस का अलाउ कर देना है। आपका एक एसएमएस सेंड होगा आपके मोबाइल नंबर से आपके बैंक में और आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई होगा। यहाँ पर आपका थोड़ा सा समय लग जाता है, कम से कम एक मिनट का या दो मिनट का भी लग सकता है। तो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो रहा है, उसके बाद आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर आपका ऐड हो जाएगा। तो हम थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। अकाउंट है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का, वो यहाँ पर आ चुका है। इसे यहाँ पर आपको यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करना है।
जैसे आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, आपके सामने यूपीआई पिन सेट करने का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड का डिटेल्स फिलअप करना होगा। जो भी आपका एटीएम कार्ड है उसके आखिरी के छः अंक फिलअप करने हैं। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा एक्सपायरी डेट। आपका जो भी एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट हो वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद इस एरो पर क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर सारा डिटेल्स अपना फिलअप करते हैं। मैंने यहाँ पर सारा डिटेल्स अपना फिलअप कर दिया है। उसके बाद इस एरो पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस एरो पर क्लिक करते हैं, क्रिएट पिन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपके बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, जैसा अभी आपको देखने को मिलेगा। पास ओटीपी आ चुका है छियासी इक्यानवे अट्ठानवे। तो हम यहाँ पर डालेंगे छियासी इक्यानवे और अट्ठानवे। ओटीपी यहाँ पर सही है। उसके बाद राइट करेंगे। राइट करने के बाद आपके सामने आ जाएगा set six digit UPI pin. यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन सेट करना है। जो भी आप यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं इस तरीके से अपना यूपीआई पिन बना लेंगे। यहाँ से आप राइट करेंगे। अब आपको अपना वही यूपीआई पिन यहाँ पर कन्फर्म करना है जो आपने अभी बनाया हुआ है। मैंने अपना यूपीआई पिन सेट कर लिया है। अब आपको अपना फिर से Google Pay ओपन करना है। इस तरीके से आपका Google Pay ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको इसे एक बार रेफरेंस कर लेना है। उसके बाद नीचे आना है, मिल जाएगा आपको चेक बैंक बैलेंस। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डाल देना है जो भी आप सेट करे थे या आपने जो भी बनाया था। और जैसे हम यहाँ पर डाल देते हैं जो मैंने यहाँ पर सेट किया हुआ है, मैंने अपना यूपीआई पिन डाल दिया है। उसके बाद राइट पर क्लिक करेंगे। जो भी आपका बैलेंस होगा आपके बैंक में वो यहाँ पर शो हो जाएगा। या तो आपको एक मिनट या दो मिनट का इंतजार करना है, फिर आपका बैलेंस जो भी होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद आप बात करेंगे यहाँ पर मोबाइल का रिचार्ज कैसे करेंगे, पैसे ट्रांसफ़र कैसे करेंगे, बिजली का बिल कैसे भरेंगे या आप बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो पैसे ट्रांसफ़र करने का सबसे बढ़िया आसान तरीका है, यहाँ पर स्कैन करके क्यूआर कोड को भेज सकते हैं या आप उसके कॉन्टैक्ट नंबर पर भेज सकते हैं या बैंक में, या आप उसके यूपीआई आईडी या यूपीआई नंबर में। इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है कि आखिरकार पैसे कैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं Google Pay से। पांच तरीके हैं Google Pay से पैसे ट्रांसफ़र करने का। उसके बाद मोबाइल का रिचार्ज कैसे करेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा। मोबाइल रिचार्ज करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। इस पर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि मोबाइल रिचार्ज कैसे करते हैं, चाहे जियो का हो, वोडाफोन का हो, एयरटेल का हो, बीएसएनएल का हो, कोई भी सिम हो। उसके बाद आप बिजली का बिल कैसे भरेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डीटीएच और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक ऑप्शन सी ऑल का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको नीचे आना है, मिल जाएगा इलेक्ट्रिसिटी, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप बिल जमा कर सकते हैं। इस पर भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। अगर हम इस वीडियो में बताएंगे तो ये वीडियो लंबा हो जाएगा और आपको अच्छे से पता भी नहीं चलेगा। तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक एक वीडियो पर्सनल वीडियो बनाया हुआ है, उस सारे वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो अपने आधार से भी आप यूपीआई पिन बना सकते हैं, उसका भी वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप बाद में उन वीडियो को जरूर चेकआउट कर लेना। तो हम आपको फिर से बता देते हैं कि अगर आप एक नया अकाउंट बना रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, तो आपको अप टू फिफ्टी रुपीज़ का कैशबैक भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के।